मतदान के बाद मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू ने जीत का दावा करते हुए कहा कि सभी विधायकों ने पार्टी की विचारधारा के मद्देनजर अपने मत का प्रयोग किया है। हालाँकि जीत को लेकर मुख्यमंत्री पूरी तरह आश्वस्त नजर नहीं आए। उन्होंने कहा कि यदि पार्टी के विधायक बिके नहीं होंगे तो कांग्रेस की जीत निश्चित है।
हमारे 40 विधायक थे, अगर कोई बिका नहीं होगा तो हमें 40 के 40 वोट आएँगे। निश्चित तौर पर मेरा यह मानना है कि कांग्रेस की विचारधारा और हाथ के निशान पर जो चुनकर आए हैं, उन उन लोगों ने पार्टी को वोट डाला होगा, पार्टी के प्रत्याशी को वोट डाला होगा। तो अभी तक तो हम शाम को काउंटिंग है तभी कुछ बोल सकते हैं।
वहीं कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने उम्मीद जताई कि सभी कांग्रेस विधायकों ने पार्टी के पक्ष में वोट किया है। उन्होंने कहा कि कुछ लोगों को नाराजगी जरूर हो सकती है, लेकिन पार्टी विचारधारा से हटकर कोई भी वोट नहीं करेगा। प्रतिभा सिंह ने कहा कि भाजपा ने अपना उम्मीदवार देकर सरकार को मुश्किल में डालने का प्रयास अवश्य किया है, लेकिन सरकार अपना बहुमत स्थापित करेगी और सरकार को भी सभी लोगों को साथ लेकर चलना होगा।
ये संकट की घड़ी ज़रूर खड़ी हो गई है, क्योंकि हमें आशा नहीं थी कि भाजपा कोई कैंडिडेट फील्ड करेगा, पर अंततः जो इन्होंने एक कैंडिडेट को फील्ड किया है, उसको लगता है कि केंद्र सरकार का आशीर्वाद है और वो बड़े आश्वस्त होकर फील्ड में निकले हैं। पर मैं आप सभी को बताना चाहती हूँ कि कांग्रेस इसमें सफल होगी और हम अवश्य सरकार का स्टैंड मेंटेन करेंगे और सरकार हमारी बरकरार रहेगी।
खबर पर ताजा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी सहयोगी हेमलता जुड़ रही हैं। जी हेमलता, बार बार क्रॉस वोटिंग के कयास इस चुनाव में लगाए जा रहे हैं, लेकिन क्या क्रॉस वोटिंग से नतीजों पर कोई असर पड़ने के आसार नजर आ रहे हैं, क्योंकि कांग्रेस के पास पहले से ही जो है वो चालीस विधायक हैं।
प्रियंका, देखिए जैसे जैसे नतीजे की घड़ी नज़दीक आती जा रही है वैसे वैसे चुनाव दिलचस्प होता जा रहा है। और क्रॉस वोटिंग की अगर हम बात कर रहे हैं, चर्चा बहुत हो रही है, सुबह से लेकर के क्रॉस वोटिंग को लेकर के बात हो रही थी, लेकिन जैसे ही मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू का बयान आता है वैसे ही मुझे लगता है कि जो क्रॉस वोटिंग है उसको और ज़्यादा हवा मिल गई है। मुख्यमंत्री का जो बयान है, उनका कहना है कि अगर विधायक नहीं बिके होंगे तो चालीस के चालीस जो वोट है वो उनके खाते में जाएंगे, लेकिन कहीं ना कहीं वो इस चीज़ को लेकर के आश्वस्त नहीं है कि उनकी जीत पक्की है। और ऐसे में अगर असर की हम बात करें तो वो निर्भर करता है कि कितनी संख्या में क्रॉस वोटिंग हुई होगी। चर्चा में बहुत सारे नंबर्स हैं कि जिनको क्रॉस वोटिंग का नाम दिया जा रहा है। अगर गणित की बात करें तो गणित कुछ ऐसा है कि बहुमत में अभी कांग्रेस है, कांग्रेस के पास बहुमत था, चालीस विधायक कांग्रेस के हैं और तीन जो निर्दलीय विधायक हैं, इसके अलावा 25 जो हैं वो विपक्ष के जो विधायक हैं जो जिन्होंने आज मतदान किया है। लेकिन ऐसे में इस जो सारी बातें हो रही हैं क्रॉस वोटिंग को लेकर कि इसकी पुष्टि तभी हो पाएगी जब नतीजे आएंगे। लेकिन बिल्कुल आपने सही कहा है, अगर क्रॉस वोटिंग होती है तो ये जो एक सीट के लिए चुनाव होने जा रहा है बहुत ज़्यादा प्रभावित होगा।
जी हेमा, आप अभी विधानसभा में मौजूद है, इस समय वहां पर किस तरह की स्थिति बनी हुई है?
क्योंकि अभी अभी जो है कहीं ना कहीं वॉकआउट जो है, अभी वॉकआउट से जुड़ी खबर आई है।
बिल
हम्म।
बिल्कुल बिल्कुल प्रियंका, प्रदेश का विधानसभा बजट बजट सत्र चल रहा है और ऐसे में सदन के अंदर का जो माहौल है वो भी गहमा गहमी भरा हुआ है। आज प्रश्नकाल से सदन की शुरुआत हुई थी और बहुत सारे प्रश्न थे जिनको लेकर के चर्चा हुई। उसके बाद कागजात सभा पटल पर रखे गए। इसके बाद कटौती प्रस्ताव के दौरान विपक्ष ने सदन से वॉकआउट किया है, क्योंकि जो सहमति है वो नहीं बन पाई थी और ऐसे में जो प्रस्ताव था वो सरकार ने गिरा दिया है। उसको लेकर के जो विपक्ष है नारेबाजी करते हुए बाहर आए। उसके बाद दोपहर के जो लंच टाइम तक के लिए जो सदन की कार्यवाही है वो स्थगित कर दी गई थी और उसके बाद अब एक बार फिर से जब अंदर चर्चा शुरू हुई तो कहीं ना कहीं सहमति नहीं बन पाई और सदन में हंगामा हुआ, जिसको लेकर के सत्ता पक्ष ने ही नारेबाजी शुरू कर दी। और सत्ता पक्ष का ये कहना है कि स्पीकर के साथ बदतमीजी की जा रही है और ऐसे में सत्ता पक्ष ने नारेबाजी करते हुए इस चीज़ का विरोध किया और सत्ता पक्ष के सभी जो विधायक थे वो बाहर आ गए हैं। और विधायक जो विधानसभा स्पीकर हैं उन्होंने आने वाले कल तक के लिए सदन की कार्रवाई को स्थगित कर दिया है। लेकिन अब सबकी जो नज़रें हैं वो राज्यसभा के चुनाव के परिणाम पर टिकी हुई है। कुछ देर का और इंतजार है प्रियंका, उसके बाद जो नतीजे हैं वो सबके सामने होंगे। जो भी अटकलें सुबह से लगाई जा रही हैं वो चाहे क्रॉस वोटिंग को हो या फिर जो नाराज विधायक चल रहे हैं उनके बागी होने की हो, ये सारी चीजें थोड़ी देर में स्पष्ट हो जाएंगी। और आज कौन जीतेगा, कौन हारे हारेगा और किसकी जीत सुनिश्चित हुई है, ये भी कुछ देर में स्पष्ट होने वाला है। प्रियंका।
जी, तमाम जानकारी के लिए हेमता बहुत बहुत शुक्रिया।